Hello my dear passionate NEET aspirants, welcome back to Magnet Brains IIT-JEE NEET. मैं हूं डॉक्टर रितिका भारद्वाज, आपकी बायोलॉजी मेंटर, और आज के इस सेशन में हम डील करने वाले हैं plant kingdom जो हमारा चैप्टर है उसके एक न्यू टॉपिक के साथ। उस टॉपिक का नाम है algae, और आज हम देखेंगे algae के कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स और फिर हम इसे स्टार्ट करेंगे डिफाइन करना, यानी कि आज से हम अपने plant kingdom का सबसे पहला ग्रुप पढ़ना स्टार्ट करेंगे और जानेंगे कि algae जो है, अभी तक हमारे दिमाग में जो चलता था कि ग्रीन कलर की ही algae होती है, वो कितने टाइप्स की होती है, कैसी होती है, कैसा उसका बॉडी स्ट्रक्चर होता है और वो plant kingdom में इंक्लूडेड क्यों है जबकि वो हमें प्लांट की तरह दिखती नहीं है। So let us start with this topic बिना देर किए। लेकिन एक छोटी इंपॉर्टेंट बात आपके लिए ये है कि magnet brains IIT-JEE NEET के इस प्लेटफॉर्म पर ये जो आपका NEET का कोर्स है ये completely free of cost available है। आपको कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, कोई फीस पे नहीं करनी है। आप बहुत आराम से अपने जो चैप्टर्स हैं जो कि रिलेटेड है NEET की प्रिपरेशन से, वो सारे के सारे सारे सब्जेक्ट्स में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं with the quality content and best teachers. तो आइए आज का सेशन स्टार्ट करें और मैं आपको सबसे पहले बताती हूँ कि हमारा NEET का कोर्स मॉड्यूल क्या है। According to our NEET course module, जो सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे लिए वो क्या है कि सबसे पहला पार्ट हम क्या करते हैं। सबसे पहला पार्ट हम करते हैं टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन पर focus. So we go with the topic wise explanation. Her topic के लिए प्रॉपर एक्सप्लेनेशन बहुत जरूरी है और फिर जैसे ही वो टॉपिक कंप्लीट होता है तो आपको मिलती है उस चीज के लिए क्या, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम का पीडीएफ। ये डेली प्रैक्टिस का प्रॉब्लम का जो पीडीएफ है ये आपको कहां मिलता है, ये आपको मिलता है उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उस लिंक को आपको क्लिक करना है, डाउनलोड करना है डीपीपी, उसके बाद उसे सॉल्व करना है। जैसे ही आप उसे सॉल्व कर लेंगे कुछ क्वेश्चंस बनेंगे, कुछ क्वेश्चंस नहीं भी बन सकते, कोई बात नहीं। आपके लिए प्रोवाइडेड रहेगा क्या, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम का सोल्यूशन वाला वीडियो, पहले पीडीएफ मिला फिर सोल्यूशन का वीडियो, उसके बाद chapter wise multiple choice question which are very important. हम हर डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम में टॉपिक के लिए करेंगे क्वेश्चन सॉल्व। जैसे ही हम टॉपिक्स कंप्लीट करेंगे चैप्टर के एंड में we are going to solve the multiple choice question and then we'll go with the previous year question के वीडियोस। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है वो हम कब करते हैं, जब हम chapter wise multiple choice question कर लेते हैं, तो we go with the previous year question के वीडियोस। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज देती हूँ जो कि है list of names of scientist, years and their contribution. उस चैप्टर से रिलेटेड साइंटिस्ट, उन्होंने क्या काम किया है, किस ईयर में काम किया है, क्या उनका डिस्क्रिप्शन था, ये सारी बातें अलग से आपको एक सेशन में प्रोवाइड की जाती है। Then we go with the doubt solving session. आप मुझे डाउट भेजते हो, मैं आपको उसका सोल्यूशन देती हूँ। Then we will have weekly test paper followed by the guidance. किस चीज का गाइडेंस, पेपर हमें कैसे सॉल्व करना चाहिए, कैसे हम आदत बनाएं क्वेश्चन सॉल्व करने की, कैसे हम डिमोटिवेट ना हो पाएँ, मोटिवेटेड रहें, डिमोटिवेट होने से कैसे बचें, इंपॉर्टेंट अपडेट्स हमें कैसे मिलती रहेगी एग्जाम के लिए, वो जो जील है एग्जाम की वो बनी रहे और हम अच्छे से पढ़ाई कर सकें, उसका सारा गाइडेंस आपको मिलेगा। Followed by chapter wise one shot revision. हर चैप्टर के लिए वन शॉट रिवीजन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। And then the online test series जो एक्चुअली में आपको एनालाइज करवाती है where do we stand in terms of our concept. Alright, so this complete thing is our NEET course module. I hope this is clear to all. Now we will start with the algae. अब हम स्टार्ट करेंगे algae. तो ये जो algae है ये बड़ी ही सिंपल है। पहली चीज सिंपल क्यों बोल रही हूं मैं, क्योंकि it is the first thing that was that comes under the plant. Plant में हम जो सबसे पहली चीज पढ़ते हैं वो है algae. सबसे सिंपल कैरेक्टरिस्टिक्स आपको algae में देखने को मिलते हैं। जब मैं सिंपल कैरेक्टरिस्टिक्स कहती हूँ तो मेरा मतलब है प्लांट की, उस मतलब algae की बॉडी को लेकर, algae के ईटिंग हैबिट्स को लेकर, algae के हैबिटाट को लेकर कि algae कहाँ रहेगी, बॉडी स्ट्रक्चर में क्या-क्या चीजें प्रेजेंट हैं, अपना फूड कैसे प्रिपेयर करेगी, फूड प्रिपेयर करेगी तो किस फॉर्म में उसे स्टोर करेगी, हो सकता है स्टार्च के फॉर्म में किया हो, सिंपल स्टार्च हो, या हो सकता है कॉम्प्लेक्स स्टार्च हो। फिर हमें पता चलता है कि भाई algae जो है वो भी अलग-अलग टाइप की है, रिप्रोडक्शन उसमें कैसे हो रहा है, ये सारे जो जनरल फीचर्स हैं इसके बारे में आज हम इस सेशन में बात करने वाले हैं। तो ये जो algae होती है इसका नाम सबसे पहले किसने दिया था? Term algae, term algae was coined by Carolus Linnaeus. Carolus Linnaeus sir ने टर्म दिया था algae, जिसका मतलब क्या होता है? जिसका मतलब होता है सीवीड। अब इसी चीज से क्वेश्चन भी आता है, this point is very important कि algae का मतलब होता है सीवीड। क्लियर? पानी में उगने वाली एक, जैसे वीड क्या होता है, जंगली पौधा होता है, तो पानी में उगने वाला वैसे ही जंगली कुछ अगर है तो वो क्या है, वो है algae, ऐसा माना गया था। तो algae का मतलब होता है सीवीड। ग्रुप algae में क्या-क्या आता है? ग्रुप algae में सबसे ज्यादा प्रिमिटिव यानी कि पुराने, बहुत पुराने, प्रिमिटिव का मतलब होता है बहुत पुराने, तो प्रिमिटिव और फोटोसिंथेटिक, फोटोसिंथेसिस करने वाले थैलॉइड स्ट्रक्चर। थैलॉइड का मतलब याद होना जरूरी है, तो थैलॉइड का मतलब होता है, थैलॉइड का मतलब होता है undifferentiated, undifferentiated mass of cells, undifferentiated mass of cells, यानी कि जहां पर जो सेल्स हैं वो बस एक ग्रुप बनाकर बैठे हुए हैं, ना लीफ के जैसे दिखते हैं ना स्टेम के जैसे दिखते हैं, मतलब कुछ डिफाइंड स्ट्रक्चर नहीं है, बस एक मास ऑफ सेल जो होता है उसको हम कहते हैं थैलॉइड। ठीक, अनडिफरेंशिएटेड मास ऑफ सेल का मतलब होता है थैलॉइड। तो फोटोसिंथेटिक है यानी कि अपना खाना खुद बना रहे हैं, थैलॉइड है यानी कि not differentiated into root stem and leaf, ये मैं आपको बता चुकी। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है। अगर मैं यहाँ आपको नहीं भी बताती कि ये यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हैं तो आपको ऑलरेडी ये चीज़ तो मालूम है कि जब हमने, अ, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन पढ़ा था, that is Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, तो मोनेरा जो था वो प्रोकैरियोटिक था, बाकी सारे यूकैरियोटिक थे। और हम पहुंच चुके हैं plant kingdom में, तो plant kingdom में आने वाला हर एक ऑर्गेनिज्म यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होगा। What is eukaryotic cell? The cell which has proper well defined nuclear membrane around the nuclear material as well as the membrane bound organelles are present. उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं अपना eukaryotic organism whose reproductive structures are unicellular non jacketed gametangia. जिसके जो स्ट्रक्चर्स है रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स वो या तो यूनिसेल्युलर हो सकते हैं या फिर नॉन जैकेटेड गैमेटेंजिया यानी कि मल्टी सेल्युलर। और ये गैमेटेंजिया को देखकर मत घबराओ, it is just a sexual structure that is present with the algae, जो कि स्ट्रक्चर में कैसा है, यूनिसेल्युलर नहीं है, मल्टी सेल्युलर है, बहुत सारे सेल्स का बना हुआ स्ट्रक्चर है। अब हमें algae के बारे में कुछ कॉमन चीज पता होनी चाहिए। Let me tell you that about the algae. हमें algae के बारे में कुछ कॉमन चीजें पता होना जरूरी है। तो हम जब जनरल फीचर्स की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि बॉडी किस चीज की बनी है, ठीक है। हम क्या देखते हैं कि बॉडी किस चीज की बनी है, ठीक। तो इसकी बॉडी जो है वो कैसी हो सकती है, यूनिसेल्युलर भी हो सकती है और मल्टी सेल्युलर भी हो सकती है, मल्टी सेल्युलर भी हो सकती है, ठीक है। इसके बाद इसका स्ट्रक्चर कैसा है बॉडी का, वो है थैलॉइड। थैलॉइड का मतलब क्या है, undifferentiated mass of cell, un undifferentiated undifferentiated mass of cells, undifferentiated mass of cells है, ठीक है। और कैसी है भाई, सबसे पुरानी है ये algae हमारी, सबसे पुरानी है यानी कि प्रिमिटिव है। उसके बाद ये करने वाली है फोटोसिंथेसिस, परफॉर्म करेगी फोटोसिंथेसिस, ठीक है। इसके बाद और क्या करेगी, ये तो हमें जनरल, अब हमें इसका पता होना चाहिए कि भाई हैबिटाट क्या है, कहाँ रहती है, जिसके बारे में अभी मैं आपको बताऊंगी, इन सब के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। तो हमें हैबिटाट पता होना जरूरी है। हैबिटाट के बाद हमें इसके रिप्रोडक्शन के बारे में पता होना जरूरी है कि रिप्रोडक्शन इसमें कैसे होगा। और हमें क्या पता होना चाहिए रिप्रोडक्शन के बाद, हमें पता होना चाहिए कि ये फूड किस फॉर्म में स्टोर करेगी। तो स्टोर्ड फॉर्म ऑफ फूड क्या है, stored form of food, stored form of food, ठीक। ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जो हमें हर algae के बारे में पता होना चाहिए। तो बॉडी तो हम देख चुके, यूनिसेल्युलर या मल्टीसेल्युलर भी हो सकती है। प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म है, प्रिमिटिव से हमारा मतलब क्या है, ओल्ड, सबसे पहले पाया जाने वाला। तो भाई इसकी बॉडी कैसी होगी, ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं होगी, सिंपल बॉडी होगी। लेकिन इसके पास जो सेल प्रेजेंट है वो कैसा है, सेल इसका है यूकैरियोटिक सेल, यूकैरियोटिक सेल है। और भाई जहां यूकैरियोटिक सेल आ जाता है, स्मार्ट सेल होता है बहुत बढ़िया सा, तो ये अच्छा बच्चा है, good student of the class is eukaryotic cell, ठीक है, good student of the class is eukaryotic cell. अब हम आते हैं फोटोसिंथेसिस। तो फोटोसिंथेसिस करने के लिए इसके पास क्लोरोफिल पिगमेंट प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है, क्लोरोफिल पिगमेंट प्रेजेंट है।
क्लोरोफिल पिगमेंट के साथ साथ depending upon the type of algae, क्योंकि हम algae के थ्री टाइप्स पढ़ेंगे। हमें क्या पढ़ने हैं? थ्री टाइप्स ऑफ algae पढ़ने हैं। We are going to study three types of algae in this particular topic. ठीक है, जो अब हम आगे इसमें बढ़ेंगे तो तीन टाइप के algae हैं, तो depending upon the type of algae there will be a pigment present. क्या, अ, क्लोरोफिल भी हो सकता है और केराटिनॉइड भी हो सकता है, केराटिनॉइड पिगमेंट भी हो सकता है। आगे बढ़ो, हैबिटेट क्या होगा? पानी में भी मिल सकती है और ऐसा नहीं है लैंड पे भी मिल सकती है, तो वाटर में भी हो सकती है, एक्वेटिक बॉडीज में मिलेगी। तो मैं ये लिख दूं कि एक्वेटिक है, वाटर के बजाय मैं लिख दूं कि एक्वेटिक है। एक्वेटिक होने के साथ साथ सिर्फ एक्वेटिक नहीं, टेरेस्ट्रियल भी है। कैसी है? टेरेस्ट्रियल भी है, टेरेस्ट्रियल भी होती है algae. ठीक, रिप्रोडक्शन कैसा होता है? तो रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल भी हो सकता है और सेक्सुअल भी हो सकता है। रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल मोड से भी हो सकता है, फ्रेगमेंटेशन हो जाएगा, या फिर सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन भी हो सकता है, सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन भी मिल सकता है। ठीक, आगे बढ़ो, stored form of food starch के फॉर्म में स्टोर होगा, स्टार्च के फॉर्म में फूड को स्टोर करेगी। अब स्टार्च जो है वो दो फॉर्म में हो सकता है, अभी मैं बहुत सिंपल लेमैन टर्म में बता रही हूँ, आगे चलेंगे तो लेमेरियन मिल जाएगा, अलग-अलग टाइप्स मिल जाएंगे, लेकिन ये जो स्टार्च है आप इतना याद रखो कि ये स्टार्च किस किस फॉर्म में स्टोर कर सकती है। हो सकता है बिल्कुल सिंपल फॉर्म में कर ले, हो सकता है कॉम्प्लेक्स फॉर्म में कर ले। तो कभी सिंपल फूड स्टोर कर लेगी सिंपल स्टार्च, और कभी कॉम्प्लेक्स कर लेगी कार्बोहाइड्रेट टाइप का। ठीक है, ये कुछ जनरल फीचर्स हैं किसके? algae के। इतनी बात समझ में आ गई। इसके बाद सेल तो हम पहचान गए कि हमारे पास कैसा है, यूकैरियोटिक। अब देखो आपको कुछ चीजें, ये जो चीजें हैं ना, अब देखो क्वेश्चन जब आएगा तो ऐसे आएगा कि थ्री टाइप्स ऑफ algae के बारे में बता दो, तो थ्री टाइप्स ऑफ algae में red algae, brown algae, green algae, किसी के भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। लेकिन, लेकिन आपको कुछ ये कॉमन फीचर्स सारे algae में कॉमन रहेंगे जो याद रखने हैं, बस टाइप्स बदलते चले जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, मान लो ग्रीन कलर की algae है तो उसमें केराटिनॉइड का कोई काम है क्या? केराटिनॉइड ग्रीन पिगमेंट नहीं है, ग्रीन पिगमेंट कौन है? क्लोरोफिल है। तो ग्रीन algae के पास ग्रीन पिगमेंट क्लोरोफिल प्रेजेंट होगा। This is how the types will change, the form of food stored में change depending on the type of algae, लेकिन <clears throat> जो जनरल कैरेक्टर्स हैं वो यही रहेंगे। तो जनरल कैरेक्टर्स हमारे क्या हो गए? बॉडी, ठीक है, फिर थैलॉइड, प्रिमिटिव है, फोटोसिंथेसिस करते हैं, हैबिटेट क्या है, रिप्रोडक्शन कैसे हुआ, स्टोर्ड फॉर्म ऑफ फूड क्या था। कहानी खत्म, दैट्स इट। इतनी बात सबको समझ में आ गई। अब देखो एक बार यहां देखो, ठीक है, ये, ये जो सब भी लिखा है ना, मैंने आपको बहुत शॉर्ट चीज में एक बता, एक बात बता दी है, इसमें जहां जहां जो जो चीजें आती जा रही है मैं आपको आगे बताऊंगी, ठीक। तो ये हमें समझ में आ गया। कंटेंट ऑफ रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर कैसा होता है, जो इनका रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है ना, ये उसे पूरी तरह यूटिलाइज कर लेते हैं, मतलब ये बड़ी कंजूस होती है। कैसी होती है? बड़े ही कंजूस टाइप की होती हैं। कुछ एक पर्टिकुलर एरिया के लोग नहीं होते, अरे ब-, बड़े ही कंजूस होते हैं, मतलब कि पानी भी नहीं पिला सकते वो किसी को, इतने कंजूस। बस ऐसी algae भी है। क्या करती है, इसका जो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होता है उसको पूरा का पूरा यूटिलाइज करने की कोशिश करती है यार, पूरा यूटिलाइज कर लेती है। कैसे करती है? जितने भी इसके पास रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में जो भी स्ट्रक्चर है ना, सारे का सारा मिला करके स्पोर बना देती है, सारे का सारा मिला के स्पोर बना देती है और पीछे छूट जाती है बस एक मेम्ब्रेन, वो बैग जिसके अंदर स्पोर प्रेजेंट था। इससे क्या होगा, इसने पूरा तो यूटिलाइज कर लिया, इतनी कंजूस पूरा यूटिलाइज कर लिया, एक मेम्ब्रेन बस छोड़ी है, बाकी सबको स्टोर बन, अ, स्पोर बना दिया। स्पोर बन जाएगा तो रिप्रोडक्शन में काम कर लेगा। देखो, content of reproductive structure are completely converted, are completely converted into spore, पूरा का पूरा कंटेंट स्पोर बन गया और gametes, so that their empty walls are left behind, सिर्फ खाली दीवार पीछे बच गई। When the gamete और स्पोर्स आर रिलीज, जब भी गैमीट या स्पोर रिलीज हो जाएंगे तो पीछे सिर्फ एक वॉल बचेगी, बाकी पूरा इसने यूटिलाइज कर लिया। They are characterized by absence of embryo stage. अब बहुत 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 इंपॉर्टेंट बात है कि एम्ब्रियो स्टेज algae में नहीं देखा जाता। एक्सेप्शनल, बोल्ड लेटर्स में इसको मार्क करके लिखना है, बोल्ड लेटर्स में इसे मार्क करके लिखना है कि algae में एम्ब्रियो स्टेज, एम्ब्रियो स्टेज अभी लिखो पेज पर सबसे ऊपर मार्जिन में लिख लो दूसरे कलर के पेन या पेंसिल से, embryo stage is absent in algae, embryo stage is absent in algae. Clear? तो एम्ब्रियो स्टेज देखने को नहीं मिलेगी। ये हो गया हमारा एक जनरल फीचर। क्लियर? इसका स्क्रीनशॉट लेना है, लिखना है, लिख लो। वैसे बायोलॉजी के स्टूडेंट स्क्रीनशॉट नहीं लेते, लिख लिया करते हैं। फिर ये लिख लो, लिख लिया अच्छे से, all right. Now see the next. अब हम algae के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करेंगे, characterized by the following general characters. अब मैंने आपको जितनी भी चीजें बताई हम उसके और डिटेल में चलते हैं। पहले हम बात करते हैं हैबिटेट की। जब हम हैबिटेट की बात करते हैं, मैंने आपसे कहा था एक्वेटिक भी हो सकती है, टेरेस्ट्रियल भी हो सकती है। तो algae are predominantly aquatic. Predominantly का मतलब क्या है कि जिद्दी जिसको वहीं रहना है, पानी में ही रहना पसंद करती है, सबसे ज्यादा पानी में पाई जाती है, चाहे मरीन वाटर हो या फिर फ्रेश हैबिटेट हो, कहीं भी रह लेगी। इतना ही नहीं, लैंड पर भी रह लेगी, टेरेस्ट्रियल है। फिर ये एक्सट्रीम टेम्परेचर, एक्सट्रीम एनवायरनमेंट में भी सर्वाइव कर जाती है, खास बात। तो ये तीन बातें हमें यहाँ याद रखनी है। पहली एक्वेटिक है, मैं यहां लिख रही हूं, it is aquatic in nature, ठीक है। दूसरा देखो, दूसरा क्या है, however some are terrestrial grown in moist places. तो कुछ है टेरेस्ट्रियल, टेरेस्ट्रियल भी होती है, ठीक। Some algae grow under very special environment, और कुछ स्पेशल एनवायरनमेंट में भी ग्रो करती हैं, so they can also grow in the special environment. Special environment का मतलब क्या मैडम? स्पेशल एनवायरनमेंट का मतलब है भाई हॉट स्प्रिंग में मिल गई, हॉट वाटर स्प्रिंग में मिल गई, मैंने बोला था टेम्परेचर भी एक्सट्रीम में रह सकती है, आइस पर या स्नो पर मिल सकती है, या फिर अदर प्लांट्स के सरफेस पर मिल सकती है, या फिर हो सकता है किसी एनिमल के ऊपर मिल जाए जैसे एपिजोफाइट्स होती है, या हो सकता है सिम्बायोटिक एसोसिएशन शो करे। And what is symbiotic associationship? Class tenth में, क्लास एट्थ में भी पढ़ी थी सिम्बायोटिक एसोसिएशन। दैट मींस कि algae और फंजाई दोनों बहुत अच्छे फ्रेंड्स बनकर एक कॉमन एसोसिएशन में रह रहे हैं और दोनों are beneficial to each other, कुछ ना कुछ बेनिफिट दोनों एक दूसरे को प्रोवाइड कर रहे हैं। व्हाट इज दैट बेनिफिट? क्योंकि algae के पास क्लोरोफिल प्रेजेंट था, so it is going to prepare the food. And what about the fungi? It is going to provide the shelter. Is that clear? ये हो गई इसकी टर्म्स जहां पर ये रह सकती है। तो मैंने आपको स्पेशल एनवायरनमेंट में क्या-क्या चीजें बताई कि ये हॉट समर में, हॉट स्प्रिंग में मिल जाएगी, आइस पर मिल जाएगी, एनिमल्स में मिल जाएगी, या फिर ये भी हो सकता है कि ये कहां मिल जाए, सिम्बायोटिक एसोसिएशन शो करे, सिम्बायोटिक एसोसिएशन शो करे। Clear? Just note this down, इतना लिख लीजिए। This is all about the habitat. Done, all right. Now the next is, आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट भी ले लिया होगा आपने, I hope, right. Now the next is कि प्लांट जो प्लांट बॉडी कैसी होती है algae की। तो जो प्लांट बॉडी होती है algae की, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं thallus. It is called as thallus. Thallus type की बॉडी होती है। थैलस मैंने आपको बताया, what is thallus? It is the undifferentiated mass of cell. Undifferentiated, देखो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको थैलस कभी समझ नहीं आता, मुझे नहीं मालूम क्यों, क्योंकि थैलस का मतलब है अनडिफरेंशिएटेड मास ऑफ सेल, यानी कि ऐसा एक सेल का मास है जिसका कोई डिफरेंशिएशन यानी कि स्ट्रक्चर हमें समझ में नहीं आता। आपने कभी भी algae अगर देखी है तो आपको समझ में आता होगा कि algae जो है वो हमें कैसी दिखती है, ना तो उसमें लीफ दिख रही है, ना तो उसमें स्टेम दिख रही है, ना तो उसमें रूट दिख रहे हैं, मतलब कुछ स्ट्रक्चर डिफाइंड नहीं है कि जिसे हम सर पैर आंख नाक बोल सकें इस टाइप का। तो इसीलिए हम उसे क्या कहते हैं, the body is thalloid in nature. The thalli of algae show a great variation of forms. अब ये अलग-अलग फॉर्म्स की हो सकती है। It can be of various forms, अलग-अलग फॉर्म्स की हो सकती है, वेरियस फॉर्म्स में देखी जाती है। जैसे मल्टी सेल्यूलर फॉर्म में हो सकती है, बहुत इंपॉर्टेंट, अब इसे नोट करते चलो। पहला फॉर्म जो हमें मिला है it is multi cellular form.
मल्टी सेल्यूलर फॉर्म। तो मल्टी सेल्यूलर फॉर्म क्या कहलाता है? पाल्मेलॉइड कहलाता है। It is called as palmelloid. इसे, अ, नोट करते चलना, बाद में जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो फिर मुश्किल होती है, फिर लगता है अरे मैम ये तो हमें याद ही नहीं हो रहा, अभी से याद करना है। It is called as palmelloid, ठीक। तो जो भी मल्टी सेल्यूलर फॉर्म हमें algae का मिलेगा उसका नाम है palmelloid. Aggregate of cells having no fixed number, कोई fixed number of cells present नहीं थे। देन आता है कॉलोनियल। कॉलोनियल होती है, कैसी होती है? कॉलोनियल भी होती है जो कॉलोनी बनाकर रहती है, कॉलोनियल। तो कॉलोनियल फॉर्म कौन सा होता है? What is the colonial form? Colonial form होता है कोइनोबियल, उसे हम क्या कहते हैं? कोइनोबियल। ये पाल्मेलॉइड, ये कोइनोबियल, यानी कि कॉलोनी बनाकर रहने वाली, फिक्स्ड नंबर ऑफ सेल्स हैं लेकिन कॉलोनीज में रहेंगे, तो it is known as coenobial. Coenobial. जैसे जैसे मैं लिखती जा रही हूँ ऐसे ऐसे ही लिखते जाना है, जितना जितना मैं लिख रही हूँ उतना उतना लिखना है, जहां कुछ एक्स्ट्रा होगा मैं बता दूंगी, डोंट वरी, ठीक। इसके बाद हमें नेक्स्ट फॉर्म, नेक्स्ट फॉर्म जो मिलता है वो एक ट्री शेप का स्ट्रक्चर मिलता है। तो ट्री शेप जो होता है उसको हम कहते हैं डेंड्रॉइड। तो मल्टी सेलुलर मिलेगी, कॉलोनियल मिलेगी, या फिर ट्री के जैसी दिखने वाली, ट्री नहीं है, डिफ्रेंसिएशन इसमें नहीं मिलेगा, ट्री के जैसी, so it is going to be tree like. तो ट्री लाइक कौन होता है? ट्री लाइक स्ट्रक्चर क्या कहलाता है? ट्री लाइक स्ट्रक्चर कहलाता है dendroid. So it is dendroid. Clear? ये हो गए तीन फॉर्म्स। इसके बाद हमें मिलता है द नेक्स्ट फॉर्म इज सिनोसाइटिक, इसको हम बोलते हैं सिफोनो, सिफ, अ, सिफोनेशियस। सिफोनेशियस मतलब होता है कोएनोसाइट्स। कोएनोसाइट्स का मतलब होता है एक बॉडी में जब कई सारे न्यूक्लियस एक साथ हमें दिखने लगे, यानी कि मान लो कि ये उसका स्ट्रक्चर था, तो इसमें हमें एक न्यूक्लियस यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, ऐसे अगर बहुत सारे न्यूक्लियस एक ही बॉडी में दिखे तो हम इसे कहते हैं सीनोसाइटिक। ठीक है, तो ये कौन सा होता है? सिफोनेशियस होता है। Coenocytic, siphonaceous. Coenocytic, coenocytic is what? Coenocytic is siphonaceous. Clear? ये है सिफोनेशियस। तो ये हमें चार फॉर्म्स मिल गए। नेक्स्ट चलो, फिलामेंटस या फिर फोलेशियस भी हो सकती है। कैसी हो सकती है? सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो पूछते हैं वो फिलामेंटस फॉर्म में पूछते हैं, तो कभी-कभी ये फिलामेंटस भी हो सकती है, फिलामेंटस हो सकती है या फिर फोलेशियस भी कहते हैं।
क्लियर? तो ये हमें टाइप्स मिल गए डिपेंडिंग अपॉन द बॉडी कि बॉडी स्ट्रक्चर कैसा था। ये जो हमने बनाया है ये हमने किसके फॉर्म में बनाया है, ये हमने बनाया है बॉडी स्ट्रक्चर कैसा है उसके आधार पर, इसका बॉडी स्ट्रक्चर देख के हमने बनाया है ये, ठीक है। So it is all about the body structure, it is the body structure कैसा होगा, बॉडी स्ट्रक्चर कैसा होगा उसके आधार पर हमने बनाया है अपना आ, ये चार्ट की बॉडी स्ट्रक्चर इतने टाइप का हो सकता है। अब कुछ होती हैं जो फोलेशियस फॉर्म्स होती हैं, कॉम्प्लेक्स होती हैं और उनके साइजेस जो होते हैं वो बहुत बड़े होते हैं, यानी कि कभी-कभी ये सिक्सटी, 60 मीटर्स तक की हो सकती है, लेंथ में इतनी बड़ी भी हो सकती है। हालांकि इस चीज पे क्वेश्चन नहीं आएगा, क्वेश्चन इन चीजों पर आता है। क्लियर? अब आता है अगर हम फिलामेंटी-, फिलामेंटस या फिर फोलेशियस फॉर्म को देखते हैं तो वो हमें कैसी दिखती है, सबस्ट्रैटम से अटैच्ड दिखती है। सबस्ट्रैटम यानी कि बेस से अटैच्ड दिखती है। आ, आपको जैसे पानी में है तो पानी में कैसा लगना चाहिए कि वो तैर रही है पानी में, it is over the water. लेकिन जो फोलेशियस फॉर्म होता है वो जमीन से यानी कि सबस्ट्रैटम से, बेस से अटैच्ड रहता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, by means of hold fast body का स्ट्रक्चर है उसकी। जब मैं आगे algae पढ़ाऊंगी तो मैं जब स्ट्रक्चर आपको कंप्लीटली एक्सप्लेन, एक्सप्लेन करूंगी अलग-अलग algae का, तो मैं आपको होल्ड फास्ट भी बताऊंगी। उसकी बॉडी में एक सेल जैसा स्ट्रक्चर होल्ड फास्ट कहलाता है, जिसके माध्यम से ये जुड़ी रहती है कहां पर, अपने बेस से या सबस्ट्रैटम से। अभी ये समझ लो एक बॉडी का हिस्सा है उसके जो जुड़ा हुआ है बेस से। Some large complex forms have leaf like photosynthetic lamina. और कभी-कभी लेमाइना क्या होता था, लीफ में जो लेमाइना होता था वो ऐसा होता था, ये अगर लीफ है तो इसका ये जो अंदर का पूरा स्ट्रक्चर है इसे हम लेमाइना कहते थे। तो कभी-कभी algae के अंदर ऐसा स्ट्रक्चर भी प्रेजेंट होता है, कभी-कभी algae के अंदर ऐसा स्ट्रक्चर भी प्रेजेंट होता है लेमाइना जैसा। And middle stem are like stipe and basal hold fast. और कभी-कभी बीच में एक स्टेम जैसा दिखेगा, जैसे किसी पौधे में स्टेम होती है तो स्टेम हो गई हमारी स्टाइप, बीच में आ-, आसपास क्या हो गया लेमाइना, और नीचे जुड़ी है होल्ड फास्ट से। तो ऐसा लग रहा है कि प्लांट जैसा स्ट्रक्चर शो कर रही है। तो हमने इस तरीके से इसको डिफाइन कर दिया। हमने क्या बोला, स्टाइप, लेमाइना और होल्ड फास्ट। क्या बोला, स्टाइप, लेमाइना और होल्ड फास्ट। स्टाइप, स्टाइप, ये हो गई हमारी स्टेम। स्टाइप क्या हो गई हमारी स्टेम, ठीक है। स्टाइप क्या है हमारी, स्टेम है। ये मैंने स्टेम बना ली, इसके साथ एक लीफ प्रेजेंट है, तो लीफ क्या है, ये हो गई हमारी लीफ जैसा स्ट्रक्चर। तो लीफ को हम क्या लिख लेते हैं, लेमाइना।
लीफ को लिख लेते हैं लेमाइना, लेमाइना, और नीचे जुड़ी किससे है, होल्ड फास्ट जैसे स्ट्रक्चर से। तो हम ऐसा कंसिडर कर लेते हैं कि इसके पास कुछ ऐसा स्ट्रक्चर रहा होगा, कुछ ऐसा स्ट्रक्चर रहा होगा जिससे ये नीचे जुड़ी हुई है, तो उसे हम कह देते हैं होल्ड फास्ट। इसको बनाना नहीं है, ये मैंने आपको समझाने के लिए बना-, बताया है। तो ये कभी-कभी जो algae है वो ऐसा स्ट्रक्चर भी शो करती है और फिर हमें इसमें ऐसे लेमाइना जुड़े हुए दिखते हैं, तो हम ऐसा मान लेते हैं कि बीच में हमें कुछ ऐसा दिख रहा है कि स्टेम है, फिर हमें कुछ लीफ जैसा दिख रहा है, नीचे इसकी हमें रूट जैसी दिख रही है जिसने इसे, ये इसका अगर सबस्ट्रैटम यानी कि बेस है तो सबस्ट्रैटम से इसने इसे जोड़ रखा है, ऐसा हम मान के कुछ इमेजिनरी मान लेते हैं। इमेजिनरी क्या, जब हम उसे देखते हैं तो हमें कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर दिखता है, but this is not utterly a defined structure, this is not at all a defined structure. इतनी बात आई होप सबके समझ में आ गई होगी। ये मैंने क्यों बताया है कि हमें याद रहेगा कि टाइप क्या है, लेमाइना क्या है, एज वेल एज हमारा, अ, वो होल्ड फास्ट क्या है। ठीक है, क्लियर? ऑल राइट, नाउ ये हमें तीन चार नए वर्ड मिले हैं, तो ये आपको जरूर अपने पास लिखे होने चाहिए। तो इस स्लाइड में से पहली चीज जो आप लिखोगे वो है ये वाला पॉइंट। जो पहली चीज आप लिखोगे वो कौन सा पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, ठीक। इसके बाद आप जो लिखोगे वो कौन सा पॉइंट है, इसके बाद जो आप लिखने वाले हो वो ये वाला पॉइंट है जिसे मैं अब मार्क कर रही हूं। इट इज दिस पॉइंट। ये पूरा होना चाहिए आपके पास। क्लियर? नोटेड डाउन, ये पूरा और ये वाला पूरा नोटेड डाउन, ठीक। और इसमें मैंने जितने भी रेड कलर से मार्क किए हैं स्ट्रक्चर, उन सबको आप अलग से एक बॉक्स बनाकर या अलग कलर के पेन या पेंसिल से लिखोगे, अलग कलर के पेन या पेंसिल से लिखोगे। ये वो पॉइंट्स हैं जिस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जो यूनिक पॉइंट है इसके स्ट्रक्चर को लेके। Alright, now the next is, next is about some more features. कुछ और इंपॉर्टेंट फीचर्स होते हैं, वो भी मैं आपको बताती हूँ। वो इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या हैं। पहला इंपॉर्टेंट फीचर है कि जितने भी हमारे algae होते हैं ना, उनके पास एक इंपॉर्टेंट चीज होती है। वो इंपॉर्टेंट चीज क्या है? It is the mucilage layer. It is the mucilage layer. अब मैं आपको बताती हूँ ये म्यूसिलेज लेयर क्या होती है। म्यूसिलेज लेयर होती है एक चिपचिपी सी आउटर लेयर जो algae के जो सेल्स हैं उनको प्रोटेक्ट करके रखती है। किस चीज से प्रोटेक्ट करने की जरूरत पड़ेगी मैम? प्रोटेक्ट करने की जरूरत पड़ेगी एनवायरनमेंट से। क्यों मैम? क्योंकि एनवायरनमेंट के एटमॉस्फेयर की वजह से डेसिकेशन ना हो जाए, अंदर का स्ट्रक्चर ना सूख जाए, तो इसके लिए वो क्या करती है, म्यूसिलेज की लेयर इन्हें, अ, प्रोटेक्ट करके रखती है। तो there is one mucilage layer which is a characteristic feature of the algae. दूसरी बात आती है कि जितनी भी algae होती हैं, अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ सकता था कि मैम जो ये algae हैं इन्हें हम बोल रहे हैं कि थैलस जैसा स्ट्रक्चर है, है ना। अब सोचना मैं क्या बोल रही हूँ, इसको, इसको थॉट देना। मैं ये कह रही हूँ कि algae जो है वो एक ऐसा, ऐसा स्ट्रक्चर है जो थैलस जैसा है ना, जिसके प्लांट में मतलब जिसमें ना हमें स्टेम दिख रही है, ना रूट दिख रही है, ना लीफ दिख रही है। और वो जो हमने लेमाइना, स्टाइप और होल्डफास्ट पढ़ा था वो वैसा स्ट्रक्चर है, लेकिन है नहीं वो लीफ, स्टेम और रूट। तो फिर मैम इसमें फूड और वाटर ट्रांसपोर्ट कैसे होगा, क्योंकि नाइन्थ क्लास में हमने पढ़ा था कि भाई जितना भी ट्रांसपोर्ट प्लांट में होता है वो वैस्कुलर टिश्यू के थ्रू होता है, जाइलम और फ्लोएम में। तो क्या इसमें भी जाइलम और फ्लोएम है? तो इसमें जाइलम फ्लोएम एब्सेंट होता है। algae में, algae में, algae में xylem and phloem are absent. Algae does not have, जिसे हम कलेक्टिव, कलेक्टिवली क्या कहते हैं, वैस्कुलर टिश्यू कहते हैं। So algae does not have, does not have vascular tissue. Algae के पास क्या नहीं है? वैस्कुलर टिश्यू नहीं है। ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना। पहला देखो, algal thalli are generally coated by a layer of mucilage. Generally ये किससे कोटेड है? लेयर ऑफ म्यूसिलेज से कोटेड है। एक म्यूसिलेज की लेयर प्रेजेंट है इसके पास, which protects them from desiccation when expose to air. ये किससे प्रोटेक्ट करेगी? डेसिकेशन से प्रोटेक्ट करेगी एयर के प्रेजेंस में। ये बात मैंने आपको बता दी। <coughs> इसके बाद वैस्कुलर टिश्यू जो होते हैं, वैस्कुलर टिश्यू वाटर कंडक्शन के लिए कौन से वैस्कुलर टिश्यू होते थे? वैस्कुलर टिश्यू हमारे होते हैं, वैस्कुलर टिश्यू हमारे दो टाइप के हमने पढ़े थे, एक था जाइलम, एक था फ्लोएम। तो एक था जाइलम, दूसरा था फ्लोएम। जाइलम क्या काम करेगा और फ्लोएम क्या काम करेगा? तो जाइलम जो है वो कैरी कराता है प्लांट के अंदर वाटर, और फ्लोएम जो है वो कैरी कराता है प्लांट के अंदर सल्यूट्स या फिर फूड। तो ये है, ये वाला सिस्टम हमारे algae के पास एब्सेंट है, algae के पास एब्सेंट है, याद रहेगा, ठीक है। Vascular tissue for condu-, water conduction is absent in algae as entire thalli remain in contact with the water. और पानी की जरूरत, अब आपके दिमाग में ये क्यों नहीं आया कि मैम पानी की जरूरत क्यों नहीं पड़ेगी, भाई ऑर्गेनिज्म लिविंग है तो उसे पानी की जरूरत पड़ेगी। तो इसे इसीलिए नहीं है क्योंकि it is already in contact with the water, पानी के कॉन्टैक्ट में रहेगी ही रहेगी। अब आप बोलोगे मैम टेरेस्ट्रियल होगी तो ऐसा नहीं है कि डेजर्ट में जाके आपको algae मिल जाए, टेरेस्ट्रियल है पर कहां पर? मॉइस्ट प्लेसेस भी लिखा था, याद है। एनिमल है या सिम्बायोटिक है तो वहां पर भी इसे मॉइस्चर चाहिए, तब ये एग्जिस्ट, एग्जिस्ट कर पाएगी। तो ये हो गया हमारे बाकी के इंपॉर्टेंट पॉइंट जनरल फीचर्स के, नोट कर लीजिए इसको। All right, now the next is कुछ मैकेनिकल टिश्यू की बात करते हैं। तो जो मैकेनिकल टिश्यू बाकी सारे प्लांट्स में प्रेजेंट होता है, तो मैम क्या मैकेनिकल टिश्यू होता है? मैकेनिकल टिश्यू हमारा वुड होता है प्रेजेंट, वुड मैकेनिकल टिश्यू है, तो वुड तो यहाँ प्रेजेंट है ही नहीं क्योंकि थैलाई का स्ट्रक्चर है, कहाँ से वुड आएगा। तो वुड जो होता है, जो लैंड प्लांट में देखा जाता है, it is absent in algae. अब हमें ये डिफरेंशिएटिंग फीचर पता चल जाता है बाकी प्लांट्स और algae के बीच में। Thalli are held up right in the water under the sea due to buoyancy. अपने आप को ये algae बैलेंस कैसे करेगी? ये अपने आप को बैलेंस करेगी by the help of, by the help of buoyancy. या फिर मैं हेल्प ऑफ भी नहीं बोलूं, मैं बोलूं by the, by the buoyancy. किसके थ्रू? बायंसी के थ्रू। इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया होता है बायंसी हमारे algae के लिए, ठीक। एक इंपॉर्टेंट फीचर है कि ये पानी में कैसे रह रही है, बायंसी मेंटेन करके। बायंसी क्या होता है? Maintaining the balance of the body inside the water is the buoyancy, okay. इसके बाद एल्गल थैलाई आर फ्लेक्सिबल। अब अगर कोई, आप खुद सोचो, अगर मेरे पास एक मास ऑफ सेल है, अगर मेरे पास एक मास ऑफ सेल है इस तरीके का, ठीक है, all the cells are present like this, ये हो गए सेल्स, कोई दिक्कत इसमें? ठीक है, ऐसे सेल्स प्रेजेंट है। तो अब जब इसका कोई स्ट्रक्चर ही नहीं है तो ये तो कहीं से भी फोर्स लगे, कहीं से भी फोर्स लगे, कोई एक्सोस्केलेटन तो है नहीं, तो ये पिचक जा सकती है, थोड़ी सी फ्लेक्सिबल होती है, तुड़ मुड़ जाती है, मतलब कि पानी का जैसा बहाव होएगा उसके साथ वैसी की वैसी चली जाएगी। सो ये कैसी होती है? फ्लेक्सिबल होती है, it has flexibility in it, flexibility होती है। इसे ऐसे याद रखना, मैंने क्या बताया था, जैसे जैसे पानी जाता है उसके साथ वैसे वैसे चली जाती है, तो ये फ्लेक्सिबल होती है। ये कैसी होती है? फ्लेक्सिबल होती है, फ्लेक्सिबल होती है, ठीक है। इसके बाद flexibility of thalli enables them to move with the water tides without being torn. वरना ऐसा हो सकता था ना, मान लो, मान लो कि ये वाटर बॉडी है, मान लो ये एक वाटर बॉडी है, इस वाटर बॉडी में, इस वाटर बॉडी में there is a lot of water flowing. क्या हो रहा है? पानी का बहाव ऐसा ऐसा जा रहा है, पानी का बहाव ऐसा ऐसा जा रहा है। अब इसके साथ अगर थैला, थैलाई थी, मतलब algae थी, तो algae क्या हो सकती थी? टूट सकती थी ना। जैसे ही पानी इधर जाएगा तो algae क्या होगी? टूट जानी चाहिए थी, आधी आधी हो जानी चाहिए थी, पर ऐसा नहीं होता। वो बहुत फ्लेक्सिबल है, जिस डायरेक्शन में वाटर जाएगा उसी डायरेक्शन में algae चली जाएगी, जिस डायरेक्शन में वाटर जाएगा उसी डायरेक्शन में algae चली जाएगी, so that it doesn't tone, it doesn't get torn apart. जैसे मैंने बोला था ना कि जैसे सीनोसाइटिक हो गई, मान लो ये सीनोसाइटिक algae हो गई, इसमें बहुत सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट है इस तरीके से, ठीक है। अब पानी का बहाव पहले यहाँ जा रहा था, अब पानी का बहाव यहाँ चला गया, तो हो सकता था ना कि आधे में टूट जाए, पर टूटती नहीं है। It remains as it is just due to the feature of being flexible, क्योंकि ये कैसी है? फ्लेक्सिबल है, ठीक है, कैसी है? फ्लेक्सिबल है, तो जहां पानी जाएगा वहीं पर चली जाएगी, टूटेगी नहीं। वरना तो सिर्फ मास ऑफ सेल था ना, टूट सकता था, नाजुक सा स्ट्रक्चर है। अच्छा, इसमें और किस, किसने मदद की होगी? म्यूसिलेज ने भी तो करी होगी। तो हमेशा पानी के साथ चली जाती है। These are the other characteristics, note कर लीजिए। Alright, now the next is algae को हम अगर उसका ईटिंग हैबिट देखेंगे कि खाना कैसे खाती है, तो algae एक्चुअली में सबसे इंपॉर्टेंटली कैसी होती है? algae सबसे इंपॉर्टेंटली होती है photo, photo autotrophic. Photo autotrophic का मतलब क्या होता है? ऑटोट्रॉपिक का मतलब है, ऑटोट्रॉपिक का मतलब है the one it prepares its own food, prepare its own food, खुद से खाना बना रही है ना। और फोटो यानी कि किसकी मदद से? Using light, using light, light को यूज करके अपना खाना बना रही है, तो फोटो ऑटोट्रॉफिक है। See algae are photo autotrophic in mode of nutrition. कैसी है? फोटो ऑटोट्रॉफिक टाइप की है। दे परफॉर्म फोटोसिंथेसिस। डेफिनेटली जब अपना खाना इसे खुद बनाना है तो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस तो करना ही पड़ेगा, एग्जाम तो देना ही पड़ेगा, टाइप्स का हो गया इसके लिए। But due to presence of chlorophyll in the chloroplast और क्रोमा-, और, अ, क्रोमैटोफोर्स। एक्चुअली में मैंने, मैंने ये चीज आपको शुरू में ही बता दी थी जब मैंने जनरल फीचर्स को बताना स्टार्ट किया था। मैंने आपसे कहा था कि अगर कोई ऑर्गेनिज्म कैसा है, ऑटोट्रॉफिक है, तो ऑटोट्रॉफिक यानी कि अपना खाना खुद बना रहा है, तो प्रॉबेबली उसमें फोटोसिंथेसिस होगा। ये तो हमने क्लास टेंथ में लाइफ प्रोसेसेस में न्यूट्रिशन में पढ़ लिया था कि फोटो ऑटोट्रॉफिक मतलब ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक होते हैं। ऑटोट्रॉफिक अपना खाना खुद बनाते हैं, हेटेरोट्रॉफिक दूसरों पे डिपेंड करते हैं। तो हमने कैच किया ऑटोट्रॉफ को, तो ऑटोट्रॉफ फिर हमने अलग-अलग टाइप्स के पढ़े थे, अगर आपको याद हो। हमने पढ़ा था कि लाइट को यूज करके खाना बनाने वाले फोटो ऑटोट्रॉफ, केमिकल को यूज करके खाना बनाने वाले कीमो ऑटोट्रॉफ। तो ये केमिकल वेमिकल को तो यूज नहीं करती, समझती नहीं भाषा केमिकल की, क्या यूज करेगी? लाइट। लाइट को यूज करके जब खाना बनेगा तो क्या कहलाएगा? फोटोसिंथेसिस। तो फोटोसिंथेसिस करने के लिए जो सबसे जरूरी कुछ रॉ मटेरियल की जरूरत होती है ना, जैसे सनलाइट चाहिए, वाटर चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, तो वो जो सनलाइट चाहिए वो सनलाइट कहाँ से आएगी? वो तो अब्जॉर्ब कर लेगी, लेकिन कहाँ पर करेगी? तो क्लोरोफिल इसके पास भी प्रेजेंट है। The type of chlorophyll, the type of pigment is different. हमने तीन टाइप की algae पढ़नी है ना, रेड, ब्राउन और ग्रीन, तो उनमें टाइप्स जो है वो चेंज हो, हो सकते हैं क्लोरोफिल के, पर क्लोरोफिल जरूर होगा, केराटिनॉइड पिगमेंट जरूर होगा। तो क्लोरोफिल पिगमेंट यहाँ पे प्रेजेंट होता है और स्पेसिफिकली ए और डी क्लोरोफिल होता है। कौन सा होता है? क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल डी। अब यहाँ पर हम पहली चीज को तो खत्म कर लेते हैं कि भाई फोटो ऑटोट्रॉफिक हो गया by the process of photosynthesis in presence of chlorophyll, जिसका सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया था मुझे क्लोरोफिल होना, तभी मैं काम कर पाऊंगा।
इसके बाद अगर हम इन फोटोसिंथेटिक फोटोसिंथेटिक पिगमेंट के डिटेल्स में जाएं तो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जो होता है वो algae में प्रेजेंट है कौन सा? क्लोरोफिल ए। कौन सा प्रेजेंट है? क्लोरोफिल ए। या फिर केराटिनॉइड भी हो सकता है, या फिर ज़ैंथोफिल भी हो सकता है। अगर आपको याद हो तो प्लांट का जो ग्रीन कलर होता है, प्लांट का जो कौन सा कलर होता है? ग्रीन कलर होता है। Green colour, green colour is due to chlorophyll, is due to chlorophyll, ठीक है। और अगर मान लो कि इसके पास रेड कलर है या फिर ऑरेंज कलर है, ब्राउन कलर है, तो ये जो रेड कलर है या फिर ब्राउन कलर ऑफ algae है, उनके पास क्या-क्या प्रेजेंट होगा? ऐसा नहीं कि क्लोरोफिल प्रेजेंट नहीं हो सकता, क्लोरोफिल हो सकता है, पर साथ में केराटिनॉइड और ज़ैंथोफिल होगा। केराटिनॉइड, केराटिनॉइड होगा या फिर ज़ैंथोफिल होगा, केराटिनॉइड होगा या फिर ज़ैंथोफिल होगा। ऐसे ही सेम चीज बाकी प्लांट्स में भी चलती है। जब हम आगे एंजियोस्पर्म पढ़ेंगे, जिम्नोस्पर्म पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा जैसे बाकी सारे प्लांट्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने आ, लाल मिर्च देखी है, हमने टमाटर देखा है। लाल मिर्च पहले कैसी रहती है? ग्रीन रहती है, बाद में सूखने के बाद कैसी हो जाती है? रेड हो जाती है। टमाटर पहले ग्रीन रहता है, थोड़े टाइम बाद कैसा हो जाता है? रेड हो जाता है। कलर चेंज हुआ, मान रहे हैं भाई कलर चेंज हुआ, पर ग्रीन कलर किसकी वजह से था? क्लोरोफिल की वजह से। लेकिन बाद में जो रेड कलर चिली में या फिर टोमेटो में आया वो किसकी वजह से आया? वो आया है केराटिनॉइड और ज़ैंथोफिल की वजह से, जो कि कन्वर्ट हो गया था बाद में। तो हर बार आप ये याद रखना, <coughs> प्लांट के किसी भी पार्ट में <coughs> अगर ग्रीन कलर प्रेजेंट है तो वो है क्लोरोफिल की वजह से, और अगर कोई दूसरा कलर दिख रहा है, मान लो कि ऑरेंज कलर की लीव दिख गई, येलो कलर की वेरीगेटेड लीव्स होती थी, येलो कलर की दिख गई, या फिर कोई और कलर मिल गया, मान लो algae में कोई और कलर मिल गया, तो हमेशा क्या प्रेजेंट होगा? ज़ैंथोफिल और carotenoid is responsible for the other colours. इतनी बात समझ में आ गई? ओके, अब देखो एडिशनल एसेसरी पिगमेंट्स भी होते हैं इसमें, कभी कुछ एडिशनल पिगमेंट्स भी हो सकते हैं स्पेसिफिक ग्रुप्स में। ये क्या होते हैं? स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ algae, जैसे रेड, ब्राउन और ग्रीन algae, मैंने आपको बता दिया रेड, ब्राउन और ग्रीन, ठीक, are distinguished from one another by nature of their photosynthetic and accessory pigment present. Obviously ये जो हम <coughs> इतने अच्छे से कह रहे हैं ना कि हमारे पास रेड algae है, हमारे पास ग्रीन algae, हमारे पास ब्राउन algae है, तो ये जो कलर चेंजेस हो रहे हैं ये किसकी वजह से हुए? ये इन्हीं पिगमेंट्स की वजह से हुए, ठीक है। इन्हीं कैराटिनॉइड, ज़ैंथोफिल और क्लोरोफिल पिगमेंट ही हैं जिन्होंने अलग अलग टाइप के कलर के algae को बनाया है। इतनी बात समझ में आ गई, क्लियर? इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। ये एक तो पॉइंट हमारा पूरा इससे बना है, पहला पॉइंट हमारा पूरा किससे बना है? पहला पॉइंट हमारा बना है ये वाले पॉइंट से, ठीक है, इसको नोट करना जरूरी है। और उसके बाद ये वाला पॉइंट भी इक्वली जरूरी है। कौन सा वाला पॉइंट इक्वली जरूरी है? ये वाला, ठीक है, ये वाला पॉइंट इक्वली जरूरी है, ये भी नोट करना है जो मैंने लिखा है। क्लियर, नोटेड डाउन, लिख लिया, ऑल राइट। अब इसमें एक चीज और इंपॉर्टेंट है, वो क्या है कि आपने जब ये सब नोट कर लिया है तो एक पॉइंट और नोट करना है कि ये जो हम, अ, टाइप्स ऑफ algae पढ़ेंगे वो किस पर आधारित है, वो आधारित है हमारे टाइप ऑफ पिगमेंट या एसेसरी पिगमेंट जो उसमें प्रेजेंट है उस पर। तो ये लास्ट लाइन जो है कि these specific groups of algae, red हो, ब्राउन हो, ग्रीन हो, ठीक है, रेड, ब्राउन और green algae are distinguished from one another by nature of their photosynthetic and accessory pigment. ये एक दूसरे से कैसे अलग है ये डिपेंड करता है कि उनका accessory pigment क्या है, ठीक है। तो ये वाला एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको कंप्लीटली आप नोट करिए, noted down this whole point, clear, all right, कर लिया। नाउ द नेक्स्ट इज, अब कुछ और फीचर्स देखते हैं। तो हम जो फीचर देखेंगे वो है हमारे रिप्रोडक्शन से रिलेटेड। किससे रिलेटेड है? रिप्रोडक्शन से रिलेटेड है। तो रिप्रोडक्शन इसमें तीन टाइप का होता है। कैसा कैसा होता है madam? It, it is of three types, okay, it is of three types. See, first is, first is vegetative, vegetative reproduction होगा एक तो, ठीक है, ये सारी चीजें नोट करनी है जो मैं लिख रही हूं। रिप्रोडक्शन कैसा होगा? पहला वेजिटेटिव, दूसरा हो सकता है सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन हो रहा हो, सॉरी पहले एसेक्सुअल ले लेते हैं, दूसरा asexual mode of reproduction, asexual mode of reproduction भी हो सकता है। एसेक्सुअल के बाद हो सकता है कौन सा वाला? सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन, तो हमें सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन भी मिल जाएगा, सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन भी मिल जाएगा। अब इसमें मैडम डिफरेंस क्या है? अब एक चीज ध्यान रखना, जब भी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होगा, जब भी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होगा तो आपको पता है क्या देखने को मिलेगा? आपको जो देखने को मिलेगा वो है फ्रेगमेंटेशन। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में क्या देखने को मिलेगा? इसमें देखने को मिलेगा फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन का मेथड, ठीक है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होगा? स्पोर्स बन जाएंगे, स्पोर्स बन जाएंगे। तो फिर मैडम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होगा? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गैमेटेंजिया, क्या होगा? गैमेटेंजिया।
क्या मिलेगा? गैमेटेंजिया। ये तीन चीजें होती हैं, ठीक है। तो मैंने जो ग्रुप बनाया, मैंने जो तीन ग्रुप बनाए इनके मोड ऑफ रिप्रोडक्शन के, वो कैसे कैसे बनाए? पहला ग्रुप वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का, दूसरा ग्रुप एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का, तीसरा group sexual mode of reproduction का with their respective structures. Alright, ये इनके रिस्पेक्टिव स्ट्रक्चर्स हैं। अब आओ थोड़ा डिटेल में और देखते हैं क्या क्या है। algae रिप्रोड्यूस बाय क्या क्या मेथड है? वेजिटेटिव है, एसेक्सुअल है और sexual mode of reproduction present है। And vegetative and asexual mode कौन से कौन से होते हैं? सबसे ज्यादा जो देखा जाता है, mostly find, uh, mode of reproduction are these two, asexual और vegetative reproduction. They reproduce vegetatively by fragmentation. देखो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कैसे हुआ? फ्रेगमेंटेशन से। एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन कैसे हुआ? मोटाइल और नॉन मोटाइल स्पोर्स। ये जो मैं बोल रही हूँ ना स्पोर्स हैं, अब ये कैरेक्टरिस्टिकली कैसे भी हो सकते हैं, ये मोटाइल भी हो सकते हैं, ये मोटाइल स्पोर भी हो सकते हैं और नॉन मोटाइल भी हो सकते हैं, नॉन मोटाइल भी हो सकते हैं, दोनों में से किसी भी टाइप के स्पोर्स हो सकते हैं। The asexual spores में भी माइटोस्पोर्स, माइटोस्पोर्स का मतलब होता है, इस वर्ड को देखो ध्यान से, इस वर्ड को ध्यान से देखो, वर्ड क्या है? माइटोस्पोर्स। वर्ड क्या है? माइटोस्पोर्स। मतलब जो माइटो यानी कि माइटोसिस के मेथड से बने होंगे, माइटोसिस सेल डिवीजन के मेथड से बने होंगे। और दूसरा होता है मियोस्पोर्स। तो मियोस्पोर्स जो होते हैं, मियोस्पोर्स जो होते हैं वो कैसे बने होते हैं? मियोस्पोर्स। मियोस्पोर्स वो स्पोर्स जो मियोसिस के मेथड से बने होंगे। किस मेथड से बने होंगे? मियोसिस के मेथड से। तो ये दोनों बातें याद रहेंगी भाई, ये तो याद रहने में क्या है, ये तो नाम पर डिपेंड करता है। अगर लिखा है माइटोस्पोर्स तो माइटोसिस से बना है, अगर लिखा है मियोस्पोर्स तो मियोसिस के प्रोसेस से बना है, एक चीज। और रिप्रोडक्शन इसमें तीनों टाइप का मिल सकता है। अगर वेजिटेटिव पार्ट से हुआ, वेजिटेटिवली हुआ तो फ्रेगमेंटेशन से होगा। फ्रेगमेंटेशन का क्या मतलब होता था? फ्रेगमेंटेशन का मतलब होता था कि मान लो मेरे पास ये algae है, इसका फ्रेगमेंट टूटा तो ये एक नया इंडिविजुअल बन सकता है। तो जो भी फ्रेगमेंट टूटेगा वो नया इंडिविजुअल बन जाएगा। ये हमारा फ्रेगमेंटेशन का मेथड है। एसेक्सुअल मोड में ये स्पोर्स बना लेगा। स्पोर्स कैसे बनेंगे? वो वेज, वो जो सेक्सुअल, वो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर था, उस रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर को इसने सिर्फ मेम्ब्रेन छोड़ी थी, पूरा स्ट्रक्चर किसमें कन्वर्ट कर दिया था? स्पोर्स में कन्वर्ट कर दिया था। उसके बाद आता है गैमेटेंजिया। अगर कभी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होने लगा कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर में तो गैमेटेंजिया आएगा, अदरवाइज सारा खेल किसका होगा? स्पोर्स बनाकर या फिर वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन यानी कि फ्रेगमेंटेशन से। इतनी बात क्लियर हो गई। अब मियोस्पोर और मी-, आ, माइटोस्पोर्स भी समझ में आ गए। अब आते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की थोड़ी बात करते हैं। टेक्निकली जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं जिन्हें हम गैमेटेंजिया कहते हैं, गैमेटेंजिया इसके क्या हैं? सेक्स ऑर्गन्स हैं। These are sex organs.
गैमिटेंजिया क्या है इसका? Sex organ. Are usually unicellular. ये कैसे होते हैं? यूनिसेल्यूलर, खुद यूनिसेल्यूलर होते हैं। मैंने ये नहीं बोला कि ये यूनिसेल्यूलर नहीं होंगे, मल्टीसेल्यूलर होंगे। खुद तो भाई गैमीट कैसा है? यूनिसेल्यूलर है, नॉन जैकेटेड है। In case of multicellular sex organ, मैंने कहा था कहां मिलेंगे? जहां पर मल्टीसेल्यूलर सेक्स ऑर्गन्स होंगे। Each and every cell is fertile, her cell fertile होता है। फर्टाइल का मतलब क्या होता है? फर्टाइल का मतलब होता है जहां पर फर्टिलिटी हो, यानी कि रिप्रोडक्शन में हिस्सा लेकर नया ऑर्गेनिज्म बनाने की क्षमता हो। क्या बोला मैंने? फर्टिलाइजेशन जहां हो सके, फर्टाइल यानी जहां फर्टिलाइजेशन हो सके। फर्टाइल ऑर्गेनिज्म वो होता है जो रिप्रोड्यूस करने की क्षमता रखता है और रिप्रोडक्शन कर सकता है, उसे हम कहते हैं फर्टाइल। अगर नहीं कर पाएगा तो कैसा हो जाएगा? इनफर्टाइल हो जाएगा, फर्टिलिटी नहीं है, रिप्रोडक्शन नहीं कर सकता। तो ये कैसे होते हैं? Fertile. Sexual reproduction mainly occurs towards the end of growing season. अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा तो कहां पर होगा? ग्रोइंग सीजन के आखिर में, जहां पर ग्रोइंग सीजन खत्म होने वाला होगा उसके बिल्कुल आखिरी में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। चलो भैया ग्रोथ का हो गया मौसम पूरा, अब अपने को क्या करना चाहिए? जन्म देना चाहिए, पीढ़ी को आगे बढ़ाना चाहिए। तो जहां ग्रोइंग एंड होगा वहां पर पे ये क्या कर देगा? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर देगा। तो कभी अगर क्वेश्चन में पूछा गया मोड ऑफ रिप्रोडक्शन algae में कैसा होता है, तो वहां पर तीन ऑप्शन आपके सामने हैं। चौथा ऑप्शन कुछ भी हो सकता है, none of the above, all of the above, वैसे ज्यादा चांसेस हैं ऑल ऑफ द अबव के, और या फिर इनमें से कोई एक ऑप्शन देके दूसरा कुछ और दे सकते हैं। तो कैसा मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है, मैंने आपको बताया वेजिटेटिव है, एसेक्सुअल है और सेक्सुअल है। वेजिटेटिव मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में क्या हो जाएगा? फ्रेगमेंटेशन हो जाएगा। एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में स्पोर्स बन जाएंगे। सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में रोल में कौन आता है? Gametangia, that is the sex organ. ठीक है, कैसा होगा नेचर में गैमेटेंजिया? यूनिसेल्यूलर होगा, एक सेल का होगा, नॉन जैकेटेड होगा। इतनी बात समझ में आ गई। ये हो गई रिप्रोडक्शन को लेकर बात, इसे नोट कर लीजिए। This is about the reproduction of algae. अब इसमें भी ये वाला जो हमने पढ़ा है ना माइटोस्पोर, और ये, ये वाला जो हमने पढ़ा है ना माइटोस्पोर्स और मियोस्पोर्स, माइटोस्पोर्स और मियोस्पोर्स, माइटोस्पोर्स और meiospores, this is utterly important, मतलब this is very important, sorry this is very important. ये वाला जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको डेफिनेटली मार्क करना है, ठीक है, इसे डेफिनेटली मार्क करना है ये वाले पॉइंट को। Alright, note it down, screenshot ले लीजिए या फिर ऑल राइट। अच्छा, एक क्वेश्चन और पूछ सकते हैं इसमें कि सबसे ज्यादा mode of reproduction, abundant mode of reproduction कौन सा होता है? तीन ऑप्शन, एक ऑप्शन ये दे दिया, एक ये दे दिया, या वेजिटेटिव वाला दे देंगे, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दे देंगे, नन ऑफ द अबव बोल देंगे और ऑल ऑफ द अबव भी बोल सकते हैं, या A, both A and B हो सकता है। तो आपका ऑप्शन आंसर क्या होगा? वेजिटेटिव। और अगर वेजिटेटिव और एसेक्सुअल दोनों दिया हो, तीसरा सेक्सुअल दिया हो और लास्ट ऑप्शन हो बोथ फर्स्ट एंड सेकंड, तो आपका option both first and second हो जाएगा। अबंडेंट मोड ऑफ रिप्रोडक्शन याद रखना, अपने दिमाग में सबसे ज्यादा ये चलना चाहिए कि मोड ऑफ रिप्रोडक्शन जो algae का होता है वो वेजिटेटिव भी हो सकता है और एसेक्सुअल भी हो सकता है। सबसे ज्यादा यही दोनों देखे जाते हैं और जो सबसे कम देखा जाएगा वो है sexual mode of reproduction. Alright, write it down. Gametangia देख के घबराना मत, सिर्फ सेक्स ऑर्गन का नाम है, ठीक है। माइटोस्पोर मियोस्पोर हो गया। आगे बढ़ो, इस ग्रुप में एक और चीज खास होती है, मैंने आपको शुरू में बताया था वहां पर लिखकर कि ये जो ग्रुप है इसके पास एक चीज एब्सेंट है, और वो एक चीज क्या है मैडम? वो एक चीज है it does not have embryo stage. इसके पास एम्ब्रियो स्टेज नहीं होती, embryo is not formed in the algae. बड़ा बड़ा मार्क करके लिख लेना, embryo, embryo is not formed, embryo is not formed in algae. Algae में क्या नहीं बनता? एम्ब्रियो नहीं बनता। बहुत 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 खास बात है ये, बहुत खास बात है ये, एम्ब्रियो नहीं बनेगा, ठीक है। <coughs> This summarized account of photosynthetic pigment, storage materials and complexity of structure. अब हम जब भी ये जो टाइप्स ऑफ algae हैं, मतलब हम जब टाइप्स ऑफ algae पर जाते हैं तो कौन-कौन सी टाइप्स ऑफ algae हैं, टाइप्स ऑफ algae, इनके हमें टेक्निकल नाम याद करने पड़ेंगे, पर मैं कॉमन बता देती हूँ। कॉमन है ग्रीन algae, ग्रीन algae, ठीक। दूसरा है रेड algae, कैसा है? रेड algae. और फिर तीसरा है ब्राउन algae, ब्राउन algae. अब ये सब एक दूसरे से अलग कैसे हैं जो हमने ग्रुप बनाए, तो ये सारे के सारे एक दूसरे से कुछ कॉमन क्राइटेरिया के थ्रू अलग हैं, ठीक है। और वो क्राइटेरिया क्या है जिसने इनको अलग बनाया, वो है इनका सबका फोटोसिंथेटिक पिगमेंट, क्योंकि सबके पास फोटोसिंथेटिक पिगमेंट अलग-अलग है। फोटोसिंथेटिक पिगमेंट तीनों के पास अलग-अलग प्रेजेंट है। और होगा क्यों नहीं मैडम, हमें समझ में आ रहा है कि उनके कलर अलग हैं तो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट अलग होगा, बिल्कुल है। दूसरा, ये मटेरियल्स को कैसे स्टोर करते हैं वो क्राइटेरिया भी अलग है। स्टोरेज ऑफ मटेरियल वाला इनका क्राइटेरिया जो है ना वो भी सब में अलग-अलग है, तीनों में अलग है। इसके बाद कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ स्ट्रक्चर भी अलग है, को-, मतलब इनके स्ट्रक्चर्स भी अलग है, तो इनमें कॉम्प्लेक्सिटी है स्ट्रक्चर्स को लेके, कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ स्ट्रक्चर्स भी है।
इतनी बात समझ में आई? ठीक। तो हमारे पास तीन अलग-अलग टाइप के algae हैं जो तीन अलग-अलग क्राइटेरियाज को बिलोंग करते हैं। पहला है फोटोसिंथेटिक, दूसरा है स्टोरेज, तीसरा है कॉम्प्लेक्सिटी। ये तीन बातें हैं जो इन तीनों में अलग-अलग हैं, इसीलिए इनके अलग ग्रुप्स हैं। तो मैम हम उसको याद कैसे करेंगे? जैसे मैं बताऊंगी वैसे करेंगे। इसके लिए हम एक प्रॉपर टेबल बनाएंगे। देखो कभी भी ये बात हमेशा याद रखना, बायोलॉजी हम जब भी पढ़ते हैं ना तो एक बायोलॉजी के स्टूडेंट की खास बात यही होती है कि उसे पता रहता है कि किधर फ्लो चार्ट बनेगा, किधर पे रिएक्शन की तरह एरो लगा के सारी चीज चला देनी है, किधर पर टेबल बनाना है, और ऐसी चीजों से हम ज्यादा मेमोराइज कर पाते हैं। अब मैं तुम्हें एक पैराग्राफ लिखवा दूं, ग्रीन algae क्लोरोफिल ए भी प्रेजेंट है, स्टोर करेगा स्टार्च के फॉर्म में फूड। अगर मैं तुम्हें इस चीज का एक पूरा पैराग्राफ दे दूं तो याद करना मुश्किल होगा, है ना। आप तीनों के पैराग्राफ्स रटे जा रहे हैं, याद करे जा रहे हैं, ऐसे नहीं करना, स्मार्ट स्टडी। इसके बाद एक चार्ट बनाएंगे, वैसा ही चार्ट आपके नोट्स में भी होना चाहिए। और कुछ स्टूडेंट बहुत सिंसियरली मुझे अपने नोट्स की फोटोज भी कई बार भेजते हैं, और अगर आप ये चार्ट प्रॉपरली बना रहे हो तो आपका वो चीज भेजना जरूरी है। एक बात। दूसरी बात, आपको ये याद हो गया होगा अभी तक कि green algae, red algae, brown algae, green algae, red algae, brown algae होता है, बिल्कुल हो गया होगा। लेकिन आज से इस सेशन से जहां आप पहली बार algae के जनरल फीचर्स पढ़ रहे हो, यहां से आपको अपनी आदत बनानी है क्या याद करने की, थ्री टाइप्स ऑफ algae का जो टेक्निकल नेम है, और वो आपको कैसे याद होगा, सबसे पहली बार मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर आप बताओगे, कमेंट सेक्शन में मेंशन करोगे इनके टेक्निकल नेम्स, अभी जब मैं आगे बनाऊंगी बताऊंगी। पहले इतना नोट कर लीजिए, कर लिया, ऑल राइट। इसके बाद ये वो टेबल है जो आपको बनाना है, और सबसे पहले इनके नाम याद करो। सबसे पहले लिखो रेड algae का नाम, ठीक, रेड algae का नाम लिखोगे, फिर लिखोगे ब्राउन algae, फिर लिखोगे ग्रीन algae. मैं आपको नाम बता रही हूं क्या लिखना है। पहले ये तीन जो लिखे हैं ना, अभी इसके सामने, ये इसके सामने अलग कलर के पेन या पेंसिल से पहले इतना नोट करो, इसके सामने अलग कलर के पेन या पेंसिल से हमें उनके टेक्निकल नेम्स लिखने हैं। Write it down. तो इनके नेम्स जो हैं वो क्या हैं, देखो ग्रीन algae को हम कहते हैं, ग्रीन algae ग्रीन है क्लोरोफिल की वजह से, तो इसे हम कहते हैं क्लोरोफाइसी, ठीक। Red algae red colour R से है ना, तो इसको हम कहते हैं रोडो, इसे हम कहते हैं रोडोफाइसी, ठीक। और ब्राउन algae को हम कहते हैं, थोड़ा सा अलग है, एक ही नाम अलग याद करना है, बाकी तो मिलते जुलते ही हैं। ब्राउन algae को हम कहते हैं फेओफाइसी, ठीक। तो ये तीन नाम इंपॉर्टेंट अभी से याद करने हैं, तीनों के तीनों मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ। क्लोरोफाइसी ग्रीन algae लिखना, रोडोफाइसी रेड algae लिखना, फेओफाइसी ब्राउन algae लिखना। तीनों चीजें मुझे कमेंट में अभी लिख के बताओ, अभी से याद करना है, ठीक है।
क्या क्या बोला मैंने, मैं फिर से रिपीट कर रही हूं तो आप क्यों नहीं कर सकते भाई, क्या प्रॉब्लम है? पहला मैंने क्या बोला, पहला है रोडोफाइसी, उसके बाद sorry Chlorophyceae, Rhodophyceae, Phaeophyceae. Chloro green colour का क्लोरोफिल तो green algae Chlorophyceae, red colour का रोडोफाइसी, ब्राउन कलर का Phaeophyceae. All right, done, fine, आगे बढ़े, इतना नोट कर लिया, सबने कमेंट में लिख दिया। आगे देखो, अब हम इनके आ, जो हमने ग्रुप्स अभी देखे थे किस तरीके से हमने इसे डिवाइड किया है उसे हम आगे कंटिन्यू करेंगे, एक टेबल के फॉर्म में उसे पढ़ेंगे। तो पहले हमने ले लिया है कि पहले नंबर में हमने ले लिया फोटोसिंथेटिक पिगमेंट कौन सा है ये देखेंगे, तो क्लोरोफिल है तो कौन सा है और अदर्स है तो कौन सा पिगमेंट है। इसके बाद हम देखेंगे स्टोरेज मटेरियल किस चीज को स्टोर करके रखता है, स्टोरेज मटेरियल देखेंगे, और फिर कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ स्ट्रक्चर जो अभी मैंने पिछले स्लाइड में आपको बताया किस किस चीज पर आधारित चेंजेस है। इस तरफ हमने ले लिया है नेम ऑफ ग्रुप। इतनी बात क्लियर हो गई। चलो अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। पहले हमारे पास है रेड algae. रेड algae यानी रोडोफाइसी। कौन सा क्लोरोफिल प्रेजेंट है? आरईडी रेड होता है ना, तो एडी पिगमेंट प्रेजेंट है, एडी क्लोरोफिल प्रेजेंट है, एडी क्लोरोफिल, ठीक। इसके बाद इसके पास कुछ और भी पिगमेंट है। अगर फाइकोबिलिन्स नाम के इसके पास पिगमेंट होते हैं, इसको हम फाइकोइरेथ्रिन, फाइकोसाइनिन, एलोफाइकोसिनिन कहते हैं। ये तीन अलग अलग पिगमेंट है, ठीक है। तीनों पिगमेंट आर फाइकोइरेथ्रिन्स, इरेथ्रिन्स जैसे अपने एरेथ्रोसाइट डब्ल्यू आरबीसीज होते थे तो रेड कलर के होते थे, तो रेड कलर का दूसरा पिगमेंट फाइकोइरेथ्रिन नाम का, फाइकोसाइनिन नाम का, और फिर एलोफाइकोसाइनिन नाम का भी होता है। तो ये होगा इसके अदर पिगमेंट। और जो ये फूड स्टोर करता है वो किस फॉर्म में करता है? स्टार्च के फॉर्म में। कौन सा स्टार्च है? Floridean starch, complex form of starch. और कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ स्ट्रक्चर कैसा हो सकता है? या तो यूनिसेल्यूलर हो सकता है या तो फिर मल्टीसेल्यूलर हो सकता है। Is this thing clear clear to you? अब आओ ब्राउन algae की बात करें। ब्राउन algae में क्लोरोफिल तो प्रेजेंट है, कौन सा वाला? ए और सी क्लोरोफिल प्रेजेंट है। जो ब्राउन algae उसको क्या कहते हैं? फेओफाइसी कहते हैं, तो ए सी पिगमेंट प्रेजेंट है। स्पेशल केराटिनॉइड और ज़ैंथोफिल, मैंने आपको बोला ही था कि जहां पर भी ग्रीन के अलावा दूसरा कलर आएगा केराटिनॉइड और ज़ैंथोफिल फौरन आ जाएगा। तो ब्राउन कलर के लिए केराटिनॉइड और कौन सा प्रेजेंट है? ज़ैंथोफिल। अगेन फूड लेमिनेरियन लेमिनेरियन फॉर्म में स्टोर्ड है, स्टार्च के फॉर्म में और लिपिड के फॉर्म में। तो ये एक ऐसा अकेला ग्रुप है algae का जिसके पास लिपिड भी स्टोर होता है, जिसके पास खास बात यह है कि लिपिड भी स्टोर होता है, अदरवाइज तीनों के पास स्टार्च ही स्टोर होता है। लेमिनेरियन भी कॉम्प्लेक्स, जैसे कि अपना कार्बोहाइड्रेट होता है ऐसे कॉम्प्लेक्स फॉर्म ऑफ स्टार्च होता है, तो ये दोनों चीजों को स्टोर करता है। बॉडी कैसी होती है इसकी? एक्सक्लूसिवली मल्टी सेल्यूलर, तभी तो लिपिड को स्टोर कर रहा है। यूनिसेल्यूलर बेचारा कहाँ लिपिड को लेके जाएगा, ठीक। इसके बाद आता है green algae, that is Chlorophyceae. उसमें कौन सा प्रेजेंट है? ए और बी पिगमेंट प्रेजेंट है।
इसके अलावा यहां पर क्वेश्चन बनता है, इस पॉइंट पे क्वेश्चन बनता है, क्या प्रेजेंट है? Alpha beta and R carotenes present है, लाइकोपीन प्रेजेंट है, स्पेशल ज़ैंथोफिल प्रेजेंट है, जैसे ल्यूटिन हो गया, ज़ैंथिन हो गया, वायोलैक्सेंथिन हो गया, नियोज़ैंथिन हो गया एक्सेट्रा, ये सब प्रेजेंट है। तो ये वाला जो पॉइंट है ना, ये वाला जो पॉइंट है, इसको स्पेशल मार्क कर लेना। और वो मुझे शायद श्रेया की कॉपी में देखा था मैंने, या किसकी कॉपी में जिसने क्लाउड बना के याद करा था, वही क्लाउड बना करके इसको याद करना है। कॉपी में अलग से क्लाउड उड़ता हुआ दिखना चाहिए, जहां पर हमें कौन मिलेगा, दूसरे पिगमेंट्स मिलेंगे, जैसे कि अल्फा बीटा कैरोटीन मिलेगा, लाइकोपीन मिलेगा, स्पेशल ज़ैंथोफिल्स होते हैं, ज़ैंथोफिल्स भी होते हैं, ऐसा नहीं ग्रीन है तो ज़ैंथोफिल नहीं होगा, होगा, ठीक है। इसके बाद food is stored in the form of starch, <clears throat> normal starch के फॉर्म में, और यूनिसेल्युलर भी हो सकता है, मल्टी सेल्युलर भी हो सकता है। So this entire table, this entire table differentiate between all the three types of algae. अब जैसे मैं आपको ये चीज समझाना चाहती हूँ कि जैसे मैंने आपको बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में बहुत एम्फसाइज किया था, मैंने इतनी बार आपसे कह दिया था कि मैं बहुत श्योर हूँ आपने डेफिनेटली वो टेबल जरूर देखा होगा फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन वाला, जहां पर उनके फीचर्स को समझाया गया था। इसी तरीके से आज का जो ये वाला चार्ट है, अगर आप ये समझ गए तो आगे आने वाला क्लोरोफाइसी, रोडोफाइसी, फेओफाइसी आपको आराम से समझ में आ जाएगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इस algae को आगे समझने में। बस ये चार्ट आज का ये पहला स्टेप चल लिए तो आगे के बाकी स्टेप्स थोड़े इजी हो जाएंगे। पहले आप इसे नोट डाउन कर लीजिए, note it down, clear, all right, कर लिया इसे नोट, हाँ ओके। अब एक बात जो आज के सेशन से याद करना चालू कर देना है, अभी सेशन खत्म करने के बाद भी खुद से बोलना है, अगला सेशन देखने से पहले भी खुद से बोलना है, वो क्या है? It is the name of the red, brown and green algae, जो आपने कमेंट सेक्शन में भी लिखा है। Red algae is called as Rhodophyceae, green algae is called as Chlorophyceae and brown algae is called as Phaeophyceae. Is that clear? All right, यहां तक का कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट, हमने जितने भी जनरल फीचर्स थे, जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स थे algae के, वो हमने आज के सेशन में कवर अप किए। नेक्स्ट सेशन में हम इसके आगे के पार्ट्स पर जाएंगे, लेकिन आज का सेशन हमको फिर से देखना है और हम इसे कहाँ ज्यादा अच्छे से देख सकते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करिए। आपको टाइप करना है w w w dot magnet brains dot com। आपके सामने एक ऑफिशियल पेज ओपन होगा, उस पर आएगा ऑप्शन एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज का, उसमें जाकर के NEET सिलेक्ट करिए, NEET में जाकर के बायोलॉजी फॉर NEET सिलेक्ट करिए, वॉच नाउ क्लिक करिए, तो आपके सामने एक ऐसा डिस्क्रिप्टिव पेज ओपन होगा with respect to NEET biology, जहां पर आपको ऑप्शन मिलेगा वॉच ऑल वीडियोस का। इस पे जाने के बाद आपको अलग-अलग चैप्टर्स के वीडियोस इस तरीके से मिल जाएंगे। जिस भी चैप्टर को आप पढ़ना चाहते हैं उस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आप देखोगे आपको सीक्वेंस में एक लिस्ट मिलेगी लेक्चर्स की। उस लेक्चर की लिस्ट में से जो भी टॉपिक आप पढ़ना चाहते हैं वो आप पढ़ सकते हैं, उसे सिलेक्ट कर लीजिए, उस पर वॉच नाउ क्लिक करिए तो वीडियो इस तरीके से आपके सामने प्ले हो जाएगा, आपको कोई परेशानी नहीं आएगी, आप आराम से इन्हें देख सकते हैं।
ठीक। और बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि magnet brains IIT-JEE NEET के इस चैनल पर ये जो NEET का कंप्लीट कोर्स है ये 100% फ्री ऑफ कॉस्ट है, not even a penny, 100% free of cost. आपको छोटी सी चीज़ ये करनी है, वैसे तो आप करते हो, इतने समझदार आप हो। और एक छोटी सी चीज़ मैं फिर से बता देती हूँ, लाइक ज़रूर कर देना है, थोड़ा सा अप्रिसिएशन, मुझे भी मज़ा आता है फिर पढ़ाने में, थोड़ा सा अप्रिसिएशन आपसे चाहिए। <coughs> लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब ज़रूर करना है चैनल को, और इसे शेयर करना है अपने सारे फ्रेंड्स और सिबलिंग्स के साथ, and tell them, tell them about the same thing. मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you so much, take care and keep studying, keep trying to remember the names. Thank you so much.